निमस्कार आप देख रहे हैं निजबोच इंडिया मैं हूँ आपके साथ पंकशी आदब करते हैं बुलेटरिन के शुरुआत उत्राखंड के पूर्ब मुख्यमंत्री पहुचे हैं गौरपूर बड़ी खबर आपको बता रहें जहांपर पूर्ब मुख्यमंत्री त्रवेंद्र रावत पहुचे हैं गौरपूर त्रवेंद्र सिंग रावत ने सीम योगी से की है मुलाकात सीम योगी आदितेनाद को भेट किया है सिष्टा चार गौरपूर की तेरा कोटा शिल्प के मुरीद हुए हैं त्रवेंद्र सिंग रावत और सीम योगी ने विश्व में दिलाई है पहचान ये कहा गया है उनकी दरब से तो बड़ी कपर उत्राखन के पूर्व मुखे मंतरी पहुँचे हैं गौरपूर जो आपको बता देखी त्रवेंद्र सिंग रावत ने सीम योगी से मुलाकात की है सिष्टा चौरी मुलाकात बताई चौर रही है इसी के साथ बता देखी गौरखपूर की 13 कोर्ट शिल्प के मुरीद हो चुके हैं तिर्वेंदर सिंग राबत और बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जो हाँ पर बता देखी आज उत्राखंड के पूर्ब मुख्य मंत्री पहुचे हैं गौरखपूर इसी खबर पर जादा जानकारी के साथ मेरे सायोगी धनेश कुमार मेरे साथ फोन लाइन पर जूड़ चुके हैं धनेश जिस तरीके से उत्राखंड के पूर्ब सीम ने आज मुलाकात की है मुख्य मंत्य योगी आदितेनाथ ने इस दुरान क्या कुछ खास अबडेट जी बिल्कुर मैं बता जूगा आपको की कर्म मोखंती होगी आदि इतना से वास्ता कि उनकी जमस्दाव को सुना और समन्दी तरीकारियों को उनके मामरों को जल से जल निसान करने की बात कहीं अगर बात की जाए तो उत्राखंड के पूरवें जो तिवेन इस इंगरावद जी यहां गोरब कुशे हुए हैं उन्होंने पैसा से परे जाके तेरा कोटा जो जहां बना जा जाता है गोरब कुशन में जो गर है वो सबसे बड़ी बात है उसके बाद वो यहां गोरगनाद मंदिर पहुँचे गुरु गुरग शिनाज के दर्सन करने के बाद मुखमंत्री योगी आदितनास से मुलाकात की उसे सिश्णादार भेट की वार्ता भी हुआ जी बिल्कुल धनेश जिस तरीके से यूपी में योगी आदितनात ने एक विकास की जो गंगा है वो बहारा की है उसको लेकर क्या कुछ कहा है त्रवेंदी सिंग रावत ने क्या जोरान उन्होंने यूपी को देखकर एक है देखकर चीज्ट को बिंजू के वाथ चित की मिला उन्होंने बात की जाए तो तेरा पोटा का खास करके जो विकास कि द्रौकर के धातुम जो में चले वाद दो शुक्रिया धनेश इस खबर पर जूरने के लिए विस्तार पुबक जानकारी देने के लिए खबरों में आगे बात करते हैं जहाँ पर प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी आयोध्या के शीराम जनम्भू में मंदिर में राम लला के प्राण प्रतिष्टा कारिक्रम में मुख्य यजमान होंगे शीराम जनम्भू में तीर्थ शेत्र ट्रस्ट अध्यक्स के हस्ताक्षरवाला आमंतरन पत्र प्रदान मंत्री को भेजा जाएगा तारीक क्या होगी ये धार्मिक विद्वानों से शुबु महरत निकालने के बाद ही तै किया जाएगा मगर ये तै है कि 14 जनबरी 2024 के बाद जब सूर्य दक्षणायन से उत्रैन में आ जाएगा उसी के बाद मकर संक्रांती या उसके आसपास की ये जो तारीक होगी उस समय पर ही तै की जाएगी त्वे भी नंटर नन्ट नंटम्य होगा-व्यश्ruit लगी हेर्श्재। घ्यक्त किर इसके जние अज की तरफ से जाएगी कोई भी काम होता है तो न्यास की और से होता जन्वरी में बुलाए जाएगा उनको क्यों इतना बताएंगे तुकान रिणे यह भी हुआ कि प्रार प्रतिष्था प्रमाननी प्रधानमंत्री महदय पधारे इसलिए उनको एक बहुत विनम्रता का निवेदन पत्र भेजा जाए क्योंकि तीठी तैय नहीं है तो ये लिखा जाए कि दिसंबर और 26 जन्वरी के पहले या जन्वरी उसमें जो भी है उधर उत्तर प्रदेश में मदर्सों और दरगाहों पर भी योग का कारेक्रम होगा 21 जून यानिकी योग दिवस पर दरगाहों और मदर्सों पर योग का कारेक्रम आयोजित किया जाएगा इसकी जिम्मेदारी बीजेपी अलपसंखक मोर्चा को सोपी गई है बीजेपी अल्पिसंक कमोर्चा अभ्यान चड़ा कर करीब 900 जगाहों पर योग अभ्यास कारिक्रम का आयोजन करेगा इसके लिए करीब 400 प्रमुक लगाए गए हैं अंतराश्टिये योग दिवस को खास बनाने के लिए तयार यान चोरों पर है इससे पहले उत्तरप्रदेश के मदर्सों में योग दिवस मनाया जा चुका है लेकिन ऐसा पहली बार होगा जब दरगाहों और मजारों पर योग दिवस पर योगा अभ्यास कराया जाएगा सरकार की मन्शा है कि सभी को योग का संदेश दिया जाए लोग योग से जुड़े और इसे उनके शरीर और मन को स्वास्त लाब प्रदान किया जा सके इस बार हम लगभग 400 कारकरम परमुकों के साथ लगभग 900 जगह उपर इस बार योग के कारकरम उतरप्रदेश के होंगे जिनमें बड़ी तादाद के अंदर मुस्लिम खानका हैं मदर से और सूफी सूफी विचा अधारा के लोग शामिल होंगे और ये कारकरम इस बड़ी शुरू होगी और चन्ने के लिए चलेगी CTC, BBSR और रास्ते में सब इप्रमुक इस्थानों पर होगा इखटा थेराब शब को ले जाने के लिए ट्रेन में एक पार्सल बैन भी जोड़ी गई है तो बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं जहां पर आपको बता देगी शब को ले जाने के लिए ट्रेन में एक पार्सल बैन को भी जोड़ा गया है बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं एक बड़ी जानकारी आपकी टीवी स्किन पर एक विशेश ट्रेन भद्रक से दोपेर एक वज़े शुरू होगी और चन्ने के लिए रवाना होगी और इसी ख़बर पर जादा जानकारी के साथ मेरे सही होगी सरोज मेरे साथ फोल नाइन पर जूर चुके है सरोजिक विशेश ट्रेन जो है वो अब शुरू होगी जो शबो को लेकर आएगी इसको लेकर क्या कुछ खास अपडेट अपड़क जी सकसे बड़ी बात है यह सकसे अफडेट खबरे कि यो भद्रक ते दिनको एक बजे बद्रक निकले कि चросने सपर चो करहेगी लेकिन यह जितने पहुच पा रहे हैं तो जो लोग वहां तक नहीं पहुच पा रहे हैं उनके जो परीजन है जिनकी मौत हो चुकी है इस हाथसे में उनके शवों को लेकर जगा जगा पर ट्रेन को रोका जाएगा ताकि वो अपने नतक का जो शरीर है वो ले सके पांकर जैसे भी आप जो बोल रही है वो बिल्कूल पूरा ठीक है लेकिन ये एक जो बात है कि जो उडिसा से करमन रेक्सर जो कोलकाता से उसमें कही सारे राज्ये के पैसेंजरों पैसेंजर जो षैंजर की कोई चैनने का था कोई जीता का पचनम का था जो पर बेंगलूरू का था, कोई वेस्ट बैंगल का था तो वेस्ट मेंगल तक सफारू का था हो चुका थी, वेस्ट बैंगल तो निकल रही थी, वोडिता के बाद जो जो राज्य आएगा, जो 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 जिल्ला भी आएंगे, वो डेड़वडी को लेने के लिए उनके पास कोई के लिए रवानों के बुभनेसुर में पहुंच गई है और गुभनेसुर तो लासों को अभी रखा गया है उसके बाद उनका भी पेचान करवा दिया जाएगा सरोज इस ट्रेन में एक पार्सल बेंट को भी जुड़ी होगी इसको लेकर किस तरीके से हाँ यह जो ट्रेन जो जारी अक्चली एक पार्सल बेंटा यह खड़ी हुई थी भद्रक में तो इसको परेलो डिपार्टमेंट में एसाइन किया जो डैक्ट भेंट जो होता है पोस्ट अपिस वाला जो गाड़ी होती है उसको कानबच किया गया डेड़वडी ट्रांस्पो बिल्कुल अभी वहां के क्या हालात हैं सरोज किस तरीके से वहां पर कार्रे किया जा रहा है घटना इससल पर पर पंकर जैसे कि सुबह सुबह रेलो मिनिस्टर अस्पिनी बसनफ जी आयते है अस्पिनी बसनफ जी आने के बाद फिर रेक्टिफाई करने लगे से एक्सिरेंट हुआ बोलके अस्पिनी बसनफ जी ने बोलाया और अस्पिनी बसनफ जी ने सीधा काउंटर भी किया है ममता बानार जी को जो वेस्पंगल की सीयम है उसको जो ममता बानार जी बोल रहे थे कि यह 500 से ज्यादा डेड़वर यह लेकिन यह लोग छुपा रहे है लेकिन इसको पुरा क्लारिटे और क्लारिफाइब कर दिया है वह सीधा साब बोला है और पुरा एन आई जो बाइट देंगे निस्टनल एक्टो मीडिया चैनल को तो इसमें डारेक्ट लोग बोले हुए कि ममता जी यह सब गलत था कला जो बोलेते हैं सब गलत था लेकि हो जाएगी इसको लेकर क्या कुछ जानकारी और कि कल राज पे 6-7 गंटा लगा कर जो रेस्क्यू टीम जो थे एंडियारेक का टीम फिर रेलवे के टीम से फिर उडिसा डिजास्टर मेनेजमेंट का भी टीम भी उडरा भी उदर मोजूद था तो उनके बज़े से पूरा जिद्यकलिन भीती से शुरूरू करके अभी तक पूरा 21 बगी को पूरा लाइन से हटा दिया गया है ट्रैक का मरामत और इलेक्री सिटी का भी मरामत का काम भी चल जारी है और ज्यादर ज्यादा तीन से चार गंटे के बाद यह पूरा ट्राक रेडी हो जाएगा फिर फेसला है वह आदा गंटा से एक गंटा से एक गंटे पेहा जाएगा की अच्चिदेंट ट्यू हुआ था पूरा डिटेल जो पोस्ट पर्टम रिपोर्टम बोलते हैं जिसको हाथ यहाद के बाद पोस्ट पर्टम तो उससी चार प्रिपोर्ट होता है जो उच्छे जांस क कि अभी बेठे हुआ है तो पूरा क्लारीटी देंगे ठीक आधा गंट से गंटे के बाद तो पूरी ताजा ताजा ख़बर हम लोग भी निव आच इंडिया में पूरा दिवा सकते हैं लोगों को पर बशुप्रिया सरोज इस खबर पर जोनने के लिए विस्तार पूर्व पूरी का बयान सामने आया 80% शरी धका हुआ होने की अनुमती मिलेगी और बीजेपी और कॉंग्रेस भी महंत के समर्थन में आई है बीजेपी बिरवक्त का मदू भट का बयान भी सामने आया है मंदिरों की अपनी परंपरा उसका पालन जरूरी है तो बड़ी खबर हरी द समर्थन में आई है बीजेपी प्रवक्ता मदू भट का बी बयान सामने आया मंदिरों की अपनी परंपरार उसका पालन करना जरूरी है खबरों में आगे बात करते हैं जहांपर गोरखपूर के टॉप 10 और उत्तर प्रदेश के टॉप 61 बदमाशों की फैरिस्ट में शामिल माफिया राकेश यादव ने गोरखपूर की एक अदालत में आत्म समर्पन कर दिया सूत्रों से मिली जौनकारी के मुताबिक माफिया राकेश यादव का नाम साल 1996 में उस समय आया जब जिले के मानी राम विधान सबाशेत्र में ततकालिन विधायक और प्रिकास पासवान को बम से मार कर उनकी हत्या कर दिती वर्तमान में उस पर 52 से जादा गंभीर कि 18 माई को जिले का टोप 10 माफिया अजीत शाही 26 माई को दूसरे टोप 10 में बदमाश से सुधीर सिंग और अब टोप 10 बदमाश राकेश यादव ने कौर्ट में जाकर अपना आत्म समर्पन कर दिया है कि अधिया से जादव अरतमान में किसी भी मुकदमे में वांचित नहीं है सारे मुकदमों में वो बेलाउट है चुकि प्रसासन का ये बहुत दबाव था कि आप एटैनी हाउ जो है किसी भी कंडिशन में जेल चले जाईए किसी भी मुकदमे में बेल वापस करवाके तो प उनके उपर जो सबसे बड़ा मुकदमा था ओम्परकास पासवान अत्या कांड़ का उस मुकदम में 2018 में ही इस तर पर जितने भी माफिया चैनित हैं उन सभी माफियाओं के खिला एक बार फिर सिरे से उनकी सारी संपति की परताल की जा रही है उनके खिलाब ऑपरेशन और इसी के वर पर जोदा जानकारी के साथ मेरे सरयोगी धनेश मेरे साथ फोन लाइन पर जोड़ चुके हैं धनेश जिस तरीके से गैंक्सर एक्ट के तहट जो यह अपराती था टॉप 10 में राकेश यादब उसने आत्म समर्पन किया है यानि कि माना जाए कि कानून बेव देखा जाता कि माद्रेश पूरी तरह से यूपी से साथ हो जाएंगे या फिर छीजे उनका जो जगहा है जेल भी जेल में रहेंगे तो बात को अगर मक्राइब गोरवपूर तो आपिशाए माफिया जो है गोरवपूर से रही ज़ीक ओंकी उप्ण की दास्ता सिदेए उ अप्राजिक जो अप्राज वान्शित थे उसारे माफिया जो कुछ लोग गायब हो चुके हैं और कुछ लोगों ने लगतार अजर बात की जाए तो सुरेंडर सचे सुधिर सिंग, सुधिर की राचे स्यादो और जो उनके सुरेंडर जो माफिया है अपना आप समत्र करती है अगर देखा जाए तो कहा जाए खौफ जो कानून का खौफ तो माफिया में दिख रहा है लगतार वो एक पर एक करके साहिंदर कर रहे हैं इन माफियाओं के खिलाब तो कही ना कही अब पुलिस का डर जो है वो बदमाशों में नजर आने लगा है जी बिल्कुल अगर बात की जाए आपरेशन सिकंजा जो सिकंजा करने की बात के जाए माफियाओं अफराजियों अफराजियों माफियाओं कर और आपर एक एक कर स्रेंदर कर रहे हैं जो है राकेस जादो ने यहां पर संद्र किया जो पूर विंधार मानी रांसे वाहते और पदकालिज में जो है चाlvania सत्र हमने स्वासवान बाथ गाव और उनके पितार हैं उनको जो हट्रयारन में वाशित भी यह राकेस जादों, उन्हों ने सेंडर किया झी दनेश कितने मामले दर्ज थे और कौन-कौन से ऐसे मामले थे जिनके खिलाब सक्त सक्त कारवाई करने के लिए पुलिस ने इसा अभ्यान की शुरुवात की थी और इतनी बड़ी सफल ताहत लगी है जी दर्जनों मामले में कारा हूँ कि जो पूर विरायक थे ओंप्रकास पासवान जो कमलेश पासवान अभी जो है सांसा से पासवाओं के उनके पीटा थे ओंप्रकास पासवान उनकी हत्या में वांचित थे भूमार और दर्जनों हत्या जो थी उसमें जो हक्यावन मामले मे वांचित थे ये राके सियादो उसको वांचित थे और लगातार पुलिस दवीज दे रही थी रूण रही थी और उसके दवाव में आके उन्होंने कल आत्प समझ पर किया जी चलिए बदो शुक्रिया धनेश इस खबर पर जूनने के लिए विस्तार पूर्बग जौनकारी देने के लिए रुक करतेक और बड़ी खबर का कुशी नगर से बड़ी खबर सामने अरे जोहां पर अग्यातकारनों से एक कपड़ी की दुकान में लगी है आग भेंगर आग आजपास की दुकानों में भी फैली है बाजार में मची आग मुझहाने के और लेकर अफ्रा तफरी आग लगने की सूचना पर इस्ताने पुलिस भी मौके पर पहुची है फाजिल नगर कस्वे की ये पूरी घटना बताई जा रही है तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जोहां पर आपको बता दे कि एक कपड़ी की दुकान में भी फिश्रन आग लगी है और साथी बता दे कि अग् अगर कस्वे की पूरी घटना बताई जा रही है खबरों में आगे बात करते हैं जोहां पर आगरा में यमुना नदी में नहाने गए चार यूबक डूब गए चारों की तलाश की जा रही है पुलिस के मुताबिक यूबकों को डूबता देख उनके दो अन्य साथी उन्हे बचाने के लिए यमुना में उत्रे लेकिन वो भी डूबने लगे जिने आसपास मौजूद लोगों ने बचा लिया थाना च्छता प्रिभारी अनुराग शर्मा ने बताया है कि यमुना में डूबे चारों दोस्तों का अभी तक पता नहीं चल सका है और गोताकोर उनकी तलाश में जुटे हुए हैं पुलिस के मुदाबिक सदर के रहने वाले च्छा यूबक हाथी घाट पर पूजा करने के लिए गए थे और रिज़ोरान चार यूबक यमुना में नहने उत्रे और रिज़ोरान डूब गए और इसी ख़बर पर जौदा जानकारी के साथ मेरे सजयोगी शिशुपाल मेरे साथ फोन लाइन पर जुट चुके हैं शिशुपाल चार यूबकों के डूबने की ख़बर सामने आई है आखिरकार अभी तक का क्या अपडेट जिशुपाल में आपको बता दूब यमना नदी में नाने के लिए चार लोग उत्रे थे वो दूब है आपको में बतायता हूँ उनकी आयूपरी जीट से बाइस वर्स की थी तो दो वजी की गटना है नौलखा के एक मिरत के मिज़र हो गया था उसकी बस्ती में आये लोग अंति्स कार में सामल होने के लिए ताज्ञान पंसान गात के लिए आhen वए थे जिसमर जह मित्क्त थे रिचिक सोनु उर्फ विष्नु शकिन तुसार पबन और विषाल अंतिन सन्सकार के वाद वहाद्व satisfy पूजवर करनेके बाब बुलथा करने के लिए उनकी छार पू गाजिपूर के गोरावाजार इलाके में एक बड़ा हाथसा हो गया है गंगा नदी के पत्थर घाट पर हाथसा उस्समें हुआ जब नदी के बीच में उभरते रेत के टीले पर पांच लड़के किशोर फुटबॉल खेल रहे थे किसी दोरान जोरदार किक से चलते फुटबॉल पानी में चली गई फुटबॉल वापस लाने के लिए पहले एक किशोर पानी में गया मगर वो नदी में गहराई के कारण डूबने लगा जिसके बाद दो और किशोर अपने साथी को बचाने के लिए नदी में गए, दोस्त को बचाने में वो भी नदी में डूब गए, जबकि उनके साथ मौझूद अन्य दो लड़के किसी तरह अपनी चान बचा सके हैं। उन लोगों ने घटना की जानकारी अन्य लोगों को दी और साथी सूचना मिलते ही पुलिस भी मौके पर पहुची, तब तक ढूबे हुए तीनों लड़कों को जुरान तलाशी उनकी की जा रही है। हाथसा यह कैसे वाक्या जान करें अभी तक जितना लोकल लेवल लोगों से पता चला है तो बच्चे खेल रहते हैं। हुचना पुलिस को दी गई, जिसके बाद मौके पर पहुची पुलिस ने साने गोता खोरों की मदद से यूबक के शब को बरामत किया है और साथी पोस्ट माडम के लिए भेज दिया है। खबरों में आगे बात करते हैं जहांपर दिल्ली में स्कूली चात्रों की शिक्षा को बहतर बनाने के लिए दिल्ली सरकार की ओर से अब योगा की क्लास पर भी विशेस जोड़ दिया जा रहा है। दिल्ली सरकार स्कूलों में शात्रों की पढ़ाई के साथ साथ अब योग भी सिखाया जा रहा है। योग के दोरान दिल्ली के स्कूलों में शात्र भी बेहत साहित नजर आ रहे हैं। स्कूली शात्र भी जमकर मस्ती के साथ साथ योग भी कर रहे हैं। स्कूल शिक्षक और ट्रेनर का कहना है कि योग से मन शान्त होगा और छात्र अपने पढ़ाई पर ध्यान केंदित कर सकेंगे जब पिस्कूली शात्र भी इसका भरपूर आनन्द उठा रहे हैं अब जाले में सेक्टर आर्ट की विजाले में एसस्ट की टीचर हूँ और यहां पहले भी यह प्रिपल नाइन चैलेंज का योगा प्रोग्राम करवा चुकी हूँ और अभी दिली गवर्मेंट का 22 मही से लेके साजूत्य एक प्रोग्राम है जो यहां पर आयोट के जारा है स सब्सक्राइडमी के दुवारा इसमें हमारे प्रिंस्पल सर अभधेशा का बहुत ही सहयोग है हमारे साथ वह इंद्रस लेते हैं और इस योग प्रोग्राम से सभी बच्चों ने एक पोजिटिव अपना एनर्जी दिखाई है बच्चे छुटिया होते भी इसको प्रोग् मैं बंदनागर्ग हूं और स्कूल में साइंस की टीचर हूं और योगा के साथ हमारा जुडावी स्कूल में आकर के हुआ है इससे पहले हमने ट्रिपल नाइन चैनल बच्चों के साथ किया था जिसमें नाइन राउंड्स आफ सूर्य नमस्कार और नौ मिनट की मैडिटेशन नो दिन तक बच्चों को कराई पिछले साल भी हमारे यहां योगा का कैम्प लगाता है और हमारे बच्चे लगातार योगा करके हां पर बैनिफित हो रहे है और उससे बच्चों के अंदर बहुत मेजर चेंज देखने को मिल रहा है पहले से बहुत जादा ए और मेरी बडी में फ्लेक्सिबिलिटी आई है और हमार मतले पहले मेरे कमर में थोड़ा बड़ दर्द होता था उस वह ठीक हो गया उसके स्टेंथ ने और फ्लेक्सिबिलिटी आई है इसे तो अब हैंपे एक का जब और मेरे साथ फ्राल खबरों में इतना ही आप देखते रहे हैं न्यूस बोच इंडिया नमस्कार